विकास बराला की जमानत याचिका पर आज पंजाब एवं हरियाणा हाई कोर्ट में सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान क्या हुआ, इस समय मेरे साथ हैं विकास बराला के एडवोकेट सिमरनदीप सिंह संधू, इनसे जानते हैं। जी संधू जी,
आज हमने रेगुलर बेल पे बहस हुई है जी विकास बराला जी की। ऑनरेबल हाई कोर्ट ने बोला है कि इसके रेगुलर बेल सुनने से पहले जो कंप्लेनेंट है Varnika kundu जी, उनकी क्रॉस एग्जामिनेशन कंप्लीट हो जानी चाहिए। हमने डिफेंस साइड से नीचे ट्रायल कोर्ट में एप्लीकेशन दी थी कि हमें Varnika kundu जी की, उनके फादर की और उनके लॉयर की कॉल डिटेल्स प्रोवाइड की जाए, उसके बाद ही हम उनको क्रॉस एग्जामिन करेंगे। उसमें जज साहब ने अब अगली तारीख रखी है जी 4 तारीख। तो ऑनरेबल हाई कोर्ट ने बोला है कि 4 तारीख से पहले इनको कॉल डिटेल प्रोवाइड की जाए और 11 तारीख से पहले, जो हाई कोर्ट में 11 तारीख है नेक्स्ट, उससे पहले उसका क्रॉस एग्जामिनेशन कंप्लीट होना चाहिए, उसके बाद जमानत पे बहस होगी।
संधू साहब, ये पूरा मामला क्या है?
ये पूरा मामला जी, जो मेन इसमें ऑफेंस है वो है attempt to kidnapping. Rest all are bailable offences, attempt to kidnapping. और जो मेरिट्स पे जो हमारी आर्ग्यूमेंट, मेन आर्ग्यूमेंट ही ये है कि इसमें अटेम्प्ट टू किडनैपिंग नहीं बनती। जो अटेम्प्ट टू किडनैपिंग का जो एलिगेशन है वो इन कंसल्टेशन विद लॉयर लगाया हुआ है, उसके बाद ही लगाया हुआ है, जब उनकी लॉयर से बात हुई है या उन्होंने कंसल्ट किया है पहले कंप्लेंट देने से पहले, उसके बाद आया है। बेसिकली अटेम्प्ट टू किडनैपिंग इसमें नहीं बनती। अगर अटेम्प्ट टू किडनैपिंग नहीं बनती तो ही very well deserves bail. Magistrate trial का केस है, पाँच पाँच दस दस दिन में, दिनों में इस ऐसे केसों में बेल हो जाती है, हम रोज़ ही देखते हैं। It is just because it is a highlighted matter, इसलिए इसको थोड़ा सा हम बैकफुट पे हैं इसमें। That is the only reason it's taking time, otherwise it's he very well deserves bail.
Sandhu साहब, जिस तरह आगे 11 तारीख लगी है तो आप क्या उम्मीद करते हैं?
हमें पूरी उम्मीद है जी 11 तारीख को बेल हो जाएगी, क्योंकि तब तक विक्टिम का क्रॉस एग्जामिनेशन भी हो जाएगा और जो जो हमें मेरिट्स पे जैसे जैसे हम केस को ब्रेक डाउन करना चाहते हैं, हम उसको क्रॉस एग्जामिनेशन से बेनिफिट भी उठाएंगे और उसकी यहाँ से बेल भी करवाएंगे।
ये थे मेरे साथ याचिकाकर्ता के वकील सिमरनदीप सिंह संधू। इनका कहना है कि आज विकास बराला की जमानत याचिका पर सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान हाई कोर्ट ने अगली तारीख जो है 11 जनवरी निर्धारित कर दी है और 11 जनवरी को इस मामले की सुनवाई होगी। फिलहाल विकास बराला को अदालत से राहत नहीं मिली है। कैमरामैन संजय के साथ अनिल कुमार, Total Tv, चंडीगढ़।